हेलो फुचर दोक्टर्स गुड मारिंग मैं हूँ आपका दोशता अभिशेक और आप देख रहे हैं आपका अपना फेवरेट यूट्यूब पिनल दोस्तों एक बहुत सिंपल सा सवाल है बहुत कॉमन सवाल है मेरे पास काफी फोन कॉल साते हैं मेसेज़े आते हैं कि सर डॉ आपको पहले क्लियर कर दो कि अगर भारत में डॉक्टर बढ़ना है तो नेट एक्जाम क्वालिफाई करना मस्ट है इसके लावा अगर आप भारत के बाहर में बिवियस करना चाहते हो जैसे बहुत से बच्चे फॉरन जाते हैं करने के लिए तो उस कंडिशन में भी आपक कोई नीट एक्जाम देने की जरूरत नहीं है तो दोस्तों आप दादें कि according to भारत सरकार या आपके साथ fraud हो रहा है और government जो है अगर आप डिगरी ले भी लेते हो तो इस डिगरी को valid नहीं करेगी ठीक है तो अब सबसे बड़ा सवाल कि डॉक्टर बनने के लिए आपके नीट एक्जाम में minimum यानि कम से कम कितने marks होने चाहिए दोस्तों आप कुछी बता दूमें कि अगर आप qualifying की बात कर रहा हूं मैं यहाँ पर मैं आपको एम्स की या government college दिलाने के बाद नहीं कर रहा हूं अगर आपको नीट एक्जाम क्वालिफाई करना है तो आपके marks कम से क नीट एक्जाम में 135 से 145 के बीच में होना चाहिए आपका target कम से कम 150 नंबर हो तब आप नीट एक्जाम को qualify कर सकते हैं और इतने नंबर लाने के बाद आप चाहें तो private institution हैं वहाँ पर donation देखे या other किसी policy के तहत MBBS कर सकते हैं government आपको कोई problem नहीं create करेगी सीधी सी बात यह है कि अगर आपको doctor बनना है भारत की बात कर रहा हूं तो इस condition में आपके नीट एक्जाम में कम से कम 135 से 145 नंबर का होना must है दोस्तों I hope आप मेरी बातों को समझेंगे अगर आपको government college चाहिए आपको best college चाहिए तो यहाँ पर यह नंबर बढ़ जाता है और यह आपके नं नंबर 580 प्लस जनरल बच्चों के लिए OBC के लिए 570 प्लस और SC80 के लिए 480 प्लस सम्थिंग का नंबर होना काफी मस्ट है तो यह छोटी सी वीडियो आपके लिए आपसे भी का बहुत बहुत धनिवाद थैंक्यू सो मज जय हिंद वन्दे मात्र झाल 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 झाल